नमस्कार दोस्तों, शुरू के इस नए वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं dr anand। दोस्तों ये वीडियो मैं बना रहा हूं आप सभी की हाईली डिमांड पर, क्योंकि आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने बोला था कि सारा आपके जो केसेस सक्सेसफुल हुए हैं उसके बारे में बताइए। तो आज हम बात करने वाले हैं कि ऐसे केस के बारे में, एक ऐसे छोटे से बच्चे के केस के बारे में जो परेशान था alopecia areata से और हमारे ट्रीटमेंट से विद इन फ्यू मंथ्स, कुछ ही महीनों में उसे कमाल के रिजल्ट मिले और वो पूरी तरह ठीक हो चुका है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
क्या आप अपनी हेल्थ प्रॉब्लम से परेशान हैं? तो समय गंवाए बिना बेस्ट होम्योपैथिक ट्रीटमेंट पाने के लिए अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाएं।
तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सभी से यही रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आपको हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। साथ ही साथ अगर आप अपने लिए या अपनी फैमिली में किसी के लिए भी ट्रीटमेंट या इलाज करना चाहते हैं होम्योपैथिक मेडिसिन के द्वारा, तो आप हमारे क्लिनिक के number nine three zero five zero two four two nine one पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। आपकी हमसे बात होकर प्रॉपर केस टेकिंग करके आपकी जो मेडिसिन होगी वो आपके घर तक होम डिलीवरी करा दी जाएगी। जैसा कि इस केस में जो ये पेशेंट है वो हमारे क्लिनिक पे आया था, हमारे ऑफलाइन पेशेंट है वो, और उनके बारे में हम बात करें, उनके केस के बारे में बात करेंगे। तो एक छोटा सा बच्चा है पंद्रह सोलह साल का और ये सफ़र कर रहा था alopecia areata से, जो कि आप देख सकते हैं फोटोज में आपको दिखा दूंगा मैं कि एक हेयर फॉल की प्रॉब्लम है और हेयर फॉल पैचेस में होते हैं, गोले गोले पैचेस में बनते हैं और सिर में कई जगहों पे पैचेस बन जाते हैं, जिसकी वजह से ये जो बच्चा है वो काफ़ी ज़्यादा परेशान था। इसको बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो रही थी अपने स्कूल में, अपने आसपास मोहल्ले में, जहाँ पर भी वो खेलने जाता था, पढ़ने जाता था, हमेशा कोई ना कोई इसे चिढ़ाता था और इससे वो बहुत ज़्यादा परेशान था। और जब वो हमारे क्लिनिक पे आया, हमने प्रॉपर केस चेकिंग की, उसकी प्रॉपर तरीके से जाना कि बच्चे को प्रॉब्लम क्या हो रही है, बच्चा सोच क्या रहा है, बच्चे को सिम-, फिजिकल सिम्टम्स क्या आ रहे हैं, मेंटल सिम्टम्स क्या है, और उसकी ओवरऑल बॉडी देख करके हमने उसको पेशेंट को, जो बच्चा था उसको हमने मेडिसिन दी और विद इन फ्यू मंथ्स बच्चे को कमाल के रिजल्ट मिले। जब बच्चा पहली बार आया था हमारे पास तो बच्चा आया था अप्रैल में। मैं आपको फोटोज़ दिखा दे रहा हूँ, आप इस फोटोज़ से चेक कर सकते हैं। बच्चा जो हमारे पास आया था वो फर्स्ट टाइम आया था अप्रैल में, चौदह अप्रैल दो हज़ार तेईस को हमारे पास बच्चा आया था और बच्चे के दो पैचेस बन रहे थे, एक आपके सामने पे गोल सा पैचेस आप देख सकते हैं और एक पीछे साइड में यहाँ पर भी गोल सा पैचेस देख सकते हैं, जिसकी वजह से बच्चा बहुत ज़्यादा परेशान था। हमने कुछ मेडिसिन चलाई उसकी बच्चे की, और बच्चा वापस जब आया हमारे पास वो दो महीने के बाद आया, क्योंकि जो वो मेडिसिन हमने दिया, मेडिसिन से उसको जो प्रॉपर जो इफेक्ट आना चाहिए था उसमें थोड़ा सा टाइम लगा और बच्चा परेशान हो चुका था, हताश हो चुका था, तो इस वजह से वो ट्रीटमेंट नहीं कराना चाहता था। बट उसने हमारी वीडियोस भी देखी, उसके पेरेंट्स भी देखे, और उसके पेरेंट्स क्योंकि क्लिनिक के आसपास के ही हैं, तो उन्होंने दोबारा से हमारे पास वापस लेके आए बच्चे को और बोला कि बच्चे को एक बार फिर से देखिए, प्रॉपर केस टेकिंग करिए। और हमने फिर से केस टेकिंग किया। दोबारा जब पेशेंट ने, बच्चे ने विजिट किया तो किया था बीस जुलाई दो हज़ार तेईस को, और वहाँ पर फिर से हमने देखा तो जो पेशेंट की जो आपका जो पूरा प्रॉपर शेप आ रहा था, राउंड सा शेप पैचेस बन रहे थे, उसमें हल्की से रेशे रेशे टाइप के बाल आ रहे थे। तो हमने कहा था कि मेडिसिन को बंद नहीं करना है, मेडिसिन चलाते रहना है, जो भी हम मेडिसिन दे रहे हैं, जो भी हम एक्सटर्नल अप्लाइड मेडिसिन दे रहे हैं, उनको यूज़ करते रहना है और परेशान होने की बात नहीं है। हमने बच्चे को जो स्ट्रेस या टेंशन था उसको दूर करने की कोशिश किया, रिलैक्स करने की कोशिश किया और उसको मेडिसिन दी और उस बच्चे ने दोबारा मेडिसिन लेके वो बच, जब बच्चा तीसरी बार हमारे क्लिनिक में विजिट किया है तो बच्चा आया है 21 अगस्त 2023 को। और यहाँ पर आप फोटोज़ में देख सकते हैं जो रेशे थे पैचेस में, जो रेशे बन रहे थे हेयर्स के, अब वो धीरे धीरे कन्वर्ट हो रहे हैं हेयर्स के फॉर्म में, बाल बन रहे हैं। और ये जो पैचेस हैं इसमें आप देख सकते हैं कई जगहों पे बाल आ चुके हैं और बच्चा जो है फ़िलहाल अब थोड़ा सा खुश था, थोड़ा हैप्पी था कि हाँ ये चीज़ें ठीक हो सकती हैं, मुझे मेरी जो प्रॉब्लम है वो ठीक हो सकती है। और मेडिसिन जो हमने दी, मेडिसिन हमने कंटिन्यू की। मेडिसिन मैं इस पर डिस्क्लोज नहीं कर रहा हूँ क्योंकि हर पेशेंट की मेडिसिन अलग होती है। प्रॉपर केस टेकिंग करने के बाद physical symptoms, mental symptom, patient का पूरा कॉन्स्टिट्यूशन देखने के बाद जो हम मेडिसिन सेलेक्ट करते हैं वो हर पेशेंट की अलग है। क्योंकि मैंने अगर बता दिया यहाँ पर क्या मेडिसिन है तो जिनको भी प्रॉब्लम है वो यही मेडिसिन खाना स्टार्ट कर देंगे, फिर रिजल्ट नहीं आएगा तो फिर से ये यही बोलेंगे कि सर होम्योपैथिक काम नहीं करती। तो होम्योपैथिक बिल्कुल काम करती है, आपको थोड़ा सा धैर्य रखना होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जब बच्चा हमारे पास तीन अक्टूबर को जब आया तो ये जो पैचेस है वो पैचेस काफ़ी ज़्यादा भर चुके हैं। पैचेस में जो जहाँ पर गोल गोल पैचेस आ रहे थे वो काफ़ी ज़्यादा भर चुके हैं, वहाँ पर प्रॉपर हेयर आ चुके हैं, बाल आ चुके हैं। और अब बच्चा जो कहने लगा है कि सर मुझे मेडिसिन की ज़रूरत है या मेडिसिन बंद कर दी जाए, तो हमने उसे रिकमेंड किया कि आप ये मेडिसिन ले लो, उसके बाद अगर आपको प्रॉब्लम हो तो दोबारा आना, नहीं तो दोबारा आने की ज़रूरत नहीं है। बट बच्चे ने प्रॉपर मेडिकेशन लिया और नेक्स्ट टाइम, लास्ट टाइम जब उसने विजिट किया तो ये था 18 नवंबर 2023 को बच्चा आया और प्रॉपर आप देख सकते हैं पूरे हेयर्स आ चुके हैं, सारे पैचेस जो आगे पैचेस था और जो पीछे पैचेस था दोनों पैचेस भर चुके हैं, फुल हो चुके हैं। और बच्चा हमारे पास आता है और ख़ुद से बोलता है कि सर अंकल जी हमें एक बार की मेडिसिन और दे दीजिए, मैं नहीं चाहता कि दोबारा ये प्रॉब्लम मुझे हो। और इस वजह से हम पेशेंट को लास्ट टाइम मेडिसिन प्रोवाइड कराते हैं, जो कि उसकी जो फ्रिक्वेंसी ऑफ मेडिसिन उसको हम कम करते हैं, मेडिसिन की जो डोजेज है उसको हम कम करते हैं, पर जो मेडिसिन की जो पावर है, जो पोटेंसी है उसको हम इंक्रीज़ करते हैं ताकि इफ़ेक्ट जो है बना रहे, ख़त्म बिल्कुल भी ना हो। और जो प्रॉब्लम हो रही है alopecia areata की, ये बच्चों को दोबारा से ना हो, इसके लिए हमें हाईली डोज में मेडिसिन प्रोवाइड करानी होती है बच्चे को, जो हम दिए हमने। और 18 नवंबर 2023 से आज मैं ऑलमोस्ट 26 जनवरी के बाद ये वीडियो बना रहा हूँ और ये मेडिसिन की वजह से पेशेंट को दोबारा प्रॉब्लम नहीं हुई, पेशेंट के पूरे बाल आ चुके हैं और बाल पहले से मजबूत, पहले से घने और पहले से ज़्यादा चमकदार बाल हैं। आप फोटो से भी देख सकते हैं पेशेंट काफ़ी खुश है। मैं पेशेंट की आइडेंटिटी डिस्क्लोज नहीं करना चाहता क्योंकि बहुत सारे पेशेंट नहीं चाहते कि उनकी आइडेंटिटी डिस्क्लोज की जाए, तो हम सिर्फ फोटोज़ दिखा रहे हैं, बच्चे का नाम क्या है, बच्चा कहाँ से है, ये बिलोंग नहीं करता। ये सिर्फ मैं इतना बताना चाहूँगा कि हमारे ऑफलाइन क्लिनिक पे पेशेंट आया था और इस बच्चे का हमने प्रॉपर ट्रीटमेंट किया, प्रॉपर केस टेकिंग करके। तो अगर आपको भी किसी भी तरीके की प्रॉब्लम है तो आप भी प्रॉपर होम्योपैथिक ट्रीटमेंट ले सकते हैं हमारे यहाँ से। आपको क्लिनिक के नंबर पर कॉन्टैक्ट करना पड़ेगा, आपको प्रॉपर डिटेल मिल जाएगी। आप अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं, ट्रीटमेंट प्लान बुक कर सकते हैं और आपके घर तक आपको मेडिसिन प्रोवाइड करा दी जाएगी। साथ ही साथ मैं बताना चाहूँगा जो ये मेडिसिन चली ये अप्रैल से स्टार्ट हुई थी, बट बच्चे ने दो महीने का गैप लेके हमारे पास जुलाई में आया क्योंकि उसको प्रॉब्लम हो रही थी, उस प्रॉपर तरीके से उसको रिजल्ट नहीं मिला तो काफ़ी सैड हो गया था, डिप्रेस हो गया था और इस वजह से वो वापस हमारे पास नहीं आया था। और इसीलिए जो मेडिसिन थी हमने उसको, हम काउंट करेंगे कि हमने जुलाई से मेडिसिन स्टार्ट की, तो जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर और नवंबर, यानी कि पाँच महीने सिर्फ एलोपेशिया का मेडिसिन लिया उसने और उसको प्रॉपर रिजल्ट मिल चुके। उम्मीद करता हूँ कि ये एक वीडियो पसंद आई होगी जहाँ पर हमने केस के बारे में डिस्कस की। पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, प्लीज़ वीडियो को शेयर करिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जान पाए कि alopecia areata इतनी बड़ी बीमारी नहीं है और ईजिली होम्योपैथिक मेडिसिन के द्वारा ईजिली ठीक हो सकती है। तो मैं dr anand मिलता हूँ आपसे इसी तरह के अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।